आप हम लोग इलस्टेशन नमर 17 में आ जाते हैं तो आप लोग आ जाएं इलस्टेशन नमर 17 इसे पहले चिक कर लो आवाज सही से आ रहा है कि नहीं इलस्टेशन 17 चलिए ठीक ही आ रहा है क्या देर रख़ा है समस्में सबसे पहले इस्टेशन 17 में calculate the WACC using following data by using by using book value weight और उसके बाद market value weight इस तरह से हम लोग को इस्टेशन 17 में निकालना के तो weighted average cost of capital और यह एक बार निकालना से पहले इस तरह से हम लोगो दोनों ही हिसाब से एक market value हो गया एक बार दोनों ही मेथर से हम लोगो निकालना है weighted average cost of capital इसमें क्या दिर्ख़वा है the capital structure of the company is as a capital structure debenture दिर्ख़वा है 100 per debenture जो कितने का दिर्ख़वा है 5 lakh तो अगर इस तरह से number of debenture के लिए हम लोगों क्या करना होगा है हम लोगों करना होगा 5 lakh debenture का value दे रखा हुआ है इसमें divide कितने से करेंगे तो divide करेंगे 100 से क्योंकि face value 100 दे रखा हुआ है इस तरह से number of debenture कितना आ जाएगा तो यह आ जाएगा 5000 ओके यहां तो कुछ प्राल होनी होगा आप लोगों जब आगे बढ़ते हैं समस में तो कितने का दे रखा हुआ है इस तरह से नमर आ जाएगा 5000 यहां तो कुछ वाल हो नहीं है आप लोगों को आगे देखिए इक्विटी शेर और रुपीज दी पर से यह दे रखा हुआ है तेन लेक इस तरह से number of क्रीशेर कितना आ जाएगा तो यह आ जाएगा वाल नेक तो यह बार बाए टेम करके हम लोगा कितना आ जाएगा वाल नेक आजाएगा अगे सम्स में क्या दे रखा हुआ है तो यहापे तक में आगे रखा हुआ है तो यहापे नियाँ क्या आगे आ गया जो भी सिधोर देयこれ रखवा है चैंट कि की अम लोग इंट्रेस्स प्रवाइट मतलब क्या होगा इंट्रेस्स का रिट्रष कितना रह सबco θα है रूपिस तो इसे बोला जा सकता है 10% कि यहां तो कुछ फ़ार नहीं आप लोगों अभी तक में रिडिमेबल हैलियो हम लोगों को दे रखा हुआ उसके बाद रखा है इंट्रेस रिख रिख रखा है उसके बाद रखा है 4% रोटेशन कोस्ट और 10-year maturity तो यहां पर 10-year maturity हो गया 5% सब कुछ यहां पर दे रखा है जो भी हम लोगों को चाहिए होता है जो अब थर्ड पॉइंट में रेखिए इक्विजिश रहा है रूफीज 4 फ्लोटेशन कोस्ट और मार्केट पाइज ऑफ रूपीज 24 परसी तो यहां पर मार्केट वाइज हम लोगों को 24 ते रखा है जिसमें फ्लोटेशन कोस्ट रूपीज 4 ते रखा है तो इस तरह से हम लोग अगर नेट प्रोसीड नेट प्रोसीड कितना आजाएगा यह आजाएगा 24 माइनस 4 विकाज 24 हम लोगों के पास कंपनी के पास 24 रूपीज आ सकता है बट उस ने फ्लोटेशन कोस्ट कितना अगरगा फ्लोटेशन कोस्ट कंपनी को पैसा रेज करने टाइम है जो एक्सपेंस हो रहा है उसे क्या ब अगरगा फ्लोट कोई पर संट यहां पर जिसका रेज क्या रखवा है तो इसे बिद्धर के रूप में तो प्रप्रषण दे रखवा है जी भी है तो फ्रम है स्टेस प्रेक्टिस पर पें औल अल अंडिंग सह इन संट का अंडिक होता है वह हमें सक्दिविए दिवरेंग तो हम लोग जब भी इस ताइम में क्या निकालते है आया रा जो होता था इंटर्ण लेट ऑफ रिटर जो कैपिटल बस्टिंग जिसे इंवेस्मेंट डिसीजन बोला रहता है उस चेप्टर से आया हुए तो अगर आप लोग कैपिटल बस्टिंग देखे होगे पहले तो समझ मिली आएगा तो ख़वजाना नहीं है पहले कैपिटल बस्टिंग देखना है उसके बाद आप लोग को यह आकर के देखना है सामस्मेट जो भी ते रखवा था वो दो हम लोग एक बाद समझ लिए है अब हम लोग डाइट चले आएंगे कहां पे तो कापी में आज आ सब्सक्राइब क्या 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 अग एक्विटी से रिलिटेट जो भी इंफ़ी दे रखे रहा है और अगर एक्विटै नहीं दे कोड़ा है उसके बाद यहां पर दे रखा हुआ है क्या दे रखा हुआ है expected dividend हम लोग को दे रखा हुआ है अगर expected dividend नहीं दे रखा होता है उस time में हम लोग growth को adjust करने के बाद निकालते थे expected dividend और यहां growth भी दे रखा है कितना percent तो 5% और तो खुछ नहीं दे रखा है sums में हम लोग को पता था जो की स्टेंट था फेस वैल्यू एंड उसके बाद market price हम लोग को बता यह था 24 दोलों की case में same था यह जो रहा हम लोग का market price 24 यह हो गया अब यहां sums में हम लोग को market price है सब्सक्राइब है और उसके बाद growth है इस से हम लोग को क्या निकालना है चले निकालते हैं cost of equity के लिए फार्मना क्या होता था सब्सक्राइब है यह हो गया प्लस ग्रोथ तो टीवन हम लोग को कितना मालग है वन है 24 मार्केट प्राइस है माइनस फ्लोटेशन कोस्ट हो गया अग्रोथ कितना रखवा है समस्में यह रा ग्रोथ 5 परसंट इसे सॉल्ट कीजिये कितना आता कि अ इस सब्सक्राइब करने के ब फार्मना कंचे तो इस तरह से यह सॉल्ट करने के बाद मुण का न मुकर कितना इक सब्सक्राइब करने के इस अ 1972 प से यह भूद 610% की सा आता द्लाइब करने to अ दलोंक आफ को को अ क्या निकाल दो अ जिसे क्या बोलते हैं क्रेट कैसे निकालना है लोग को सबसे पहले के बारेंगे उसके बाद हम लोग निकालना इस्टार्ट करेंगे देखिए पर देखिए हंट्रेट क्या रखवा है हम लोग को हिंट्रेश दे रखवा है एड़ पार तो यहां पर हम लोग को दे रखवा है रिदेंशन वैल्यू आ गया प्लस में 10% पर रेट कितना आ जाएगा 10% उसके बाद 4% क्या है फ्लोटेशन कोस्ट 10 यह क्या है पैचुरिटी ह पर देखवा है और उपर गया है तो यहां पर हम लोग को देखवा है आज यह कोपे पर लिए सब से पहले का फिर इंट्रेस रेट जी से क्या पलाता ता कूपर नेतरा थो पर आतो में 10% कि-market price यह हमिऊ घुडर रख़्ा 105 फिर flotation cost market price है 105 फिर flotation cost है 4 redemption value कितना है यह है 100 कितना है life कितना है याई 10 개 po और तो पुष नहीं दे रख़़ है सबसे पहले क्या रिखाता है अगर ध्यानीची संस में इस स्पेसिफिक ली कह बोला गया है क्या बोला गया है संस में स्पेसिफिक ली कह यहां पर है कि यूज हम लोगों को क्या करना है लिखा गया रहा तो उस टायम कहा का दे उसola का दें कि करते आप द कोस्ट ऑफ के लिए ऐसे आप तर什麼 aid सब्सक्राइब निकालते कब इसके लिए फ़र्म आता था इंट्रेस्ट फिर वान मानस टैक्स प्लस रिदेंशन वाल्यू या रिलाइजेबल वाल्यू जो कुछ भी इसके फोल निकालते थे आरवी प्लस एनपी इसके लिए अब ध्यान देशन इसके इसके इस ट्रेट जो कोपा नेट दरखा वह वह किना दरखा वाए तो यहां पर 10 आ गया फिर 1- इस टैक्स टैक्स कितना परसें तरफ थाड़ी परसंट या जाएगा 0.7 फिर रिदेंशन वैली उन्हों को समझ में दे रखा हुआ है 100 यहां लोगों कितना लिखना है 100 लिखना है फिर नेट प्रोसीड देंखिए तो नेट प्रोसीड के लिए हां पे कितना दरखा है प्र नेट प्रोसीड इस इकवल तू जो मार्केट प्राइस दे रखा हुआ 105 उस पे से हम लोगों को 4% माइनस करना होगा 4% of what तो 4% यहां पर मार्केट प्राइस का मार्केट प्राइस जो भी दे रखा हुआ 105 उसका 4% विकॉज जब ही फ्लोटेशन होगा वो जितना इसू प् कोई भी कम्नी रेज करते हैं चाहें प्रिफ्रेंसर या डिबेंचर के रूप में तो उस टाइम में कभी भी कमिसे राज होता है कंशन हो या ब्रुक्रे चार्ज हो तो वो कमिसान ब्रुक्रेष किस एम Only पर चार्ज होगा तो जो ट्रांजेक्शन होएमान होगा उस पही हा होगा और इस case में जो market price होगा 105 तो वही तो issue price होगा तो वही क्या होगा transaction price हो गया तो उसी पर यहां पर charge क्या जाएगा floatation cost ओके चलिए इसी करते है 105-5% था फोर था फोर था तो कि कितना आ जाता है हम लों का यहां आता है 100.8 divided by n कितना है तो लाइफ यहां पर meaning like कितना मानते हैं मानते क्या इसमें ते रकवाए 10 फिर 100 ब्लस 108 सरी 100.8 divided by इसे solve कीचिए यह संस लंबा होने वाला है तो आप यह डवल के किसी से भी हो सकता है तो आसे नहीं बोलना कि हाँ चलौ यह आप से कि कि आफिए इस अचिए तक वाल माद शौल हुए पॉने जिए वाल कीजिये आप भूट में अचनल क्याल हुए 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 है यह आ गया 6.89 कितना गया 6.89 परसेंट देंगी इल्टु मैच्रोटी बोला फिर भी हम लोग जो नॉन्माली फ़र्मॉला होता है उससे निकालें कितना परसेंटेज हुआ का देट कितना परसेंट हुआ एक तो मुझक होता है विकने किस्ता परसेंट होगािए हुआ माल लगे एक लिए लेनास नो со सब्सक्राइब लेएimizeक विए लेनके फैर किस्ते परीपरसेंट और एमने परसेंट Snदीabara II इसलिए यहां पर को स्वाइव परें वह कितना है प्रसेंट आया था इसले स्क्ली करेंगे इसलिए यहां लिखते है आया के लिए कि इन डिल्टी में स्वाइब को सब से पहले यह क्यास फ्लो कि यह रागा है जिरो फिर वन से ले करके कितने साल तक तो दस साल तक मिल रहा है इंट्रेस्ट मिलेगा एंट्रेस्ट मिलेगा तो यह आ गया हम लोगे कितना है रहे हं अंद्रेस्ट के लिए यृवालों कितना एंट्रेस्ट कितना रखा एंट्रेस्ट निकाले ताहीं हमें इसे यहां भी क्या करना नेट ऑफ टैकसेश लेना है किटिए लेना है और वेश्यांट यह लिए फेस वेले है उसका 10 पैसे 10 आ ग्या इसमें से हम लोगों को टैक्स तो माइनस करना होगा ना जिरिए यह कितना आ पर उसमें से 4% flotation cost minus हो गया तो यह जो हम लोग solve के तो यह कितना आया था 10100.8 तो यही 1008 100.8 यह क्या जाएगा जीरो यह का cash inflow जाओ तो 100.8 तो यह आगया हम लोग का cash flow में तो अगर company के viewpoints से देखा जाए तो company जब adventure क्या करेगे issue करेगे तो cash inflow कितना होगा company के viewpoints से अगर देखा जब सिर्फ company का बोल रहा होगी तो 108 के आगया company के पास inflow आ रहा है but company को outflow क्या करना होगा तो यहां पर outflow हो जाएगा seven हो जाएगा and कितना हो जाएगा hundred हो जाएगा यहां तक तो कुछ प्रावल्लम नहीं है आप तो अगर company issue करते है तो उस ताम में company के पास 100.8 आएगा पैसा and seven rupees interest के रूप में जाएगा 10 year तक 777 करके उसके बाद 10th year में जाकर के जो redemption value है वह भी company के viewpoint से जाएगा तो यहां था तो कुछ प्रावन है आप लोगों अगर यही investor के viewpoint से क्या देखे investor के viewpoint से तो इस case में investor hundred point eight hundred point eight क्या करेगा इंवेस्ट करेगा company में and उसके बाद इसे इस investor को 77 rupees करके 10 year तक मिले वाला है क्या मिले वाला है तो यहां पर interest मिले वाला है प्लस में 10th year में जाकर के redemption का value जो भी होगा redemption value वो इसे कम किसे तो इसे investor को यहां पर मिलने वाला है तो यहां तो कुछ वाल नहीं आप लोगों तो देखे जब ही हम लोग निकालेंगे cost IRN निकालते हैं तो हमेशा निकालते investor के viewpoints है तो investor के viewpoints है तो पहले में zero year में investor को invest करना होगा न गम नी में तभी तो तो यह हम लोग है इसलिए हम लोग क्या लेकेंगे से negative में लेकेंगे अब यहां discounting factor कितना एक बार हम लोग 5% एक बार कितना 7% because जो हम लोग को आया था cost of debt वो हम लोग को 5% से लेकरके 7 के बीच में था इसलिए हम लोग 5% एक बार 7% एक बार 7% एक बार 7% एकपर इसका present value फिर discounting factor एक बार हम लोग 7% फिर इसका present value यह आगया हम लोग का अब चलिए हमेशा जीरो एक लिक क्या होता है यहां भी क्या होता है यहां तो कुछ वाल हो नहीं है तो इस तरह से यहां पर परचन फलेव कितना आजाए को 100.8 जो नीगेटी पिंगेटी में होगा और यहां भी 100.8 यह भी क्या होने वाला है यह हो गया अब 5% से हम लोगों 10 यह तक निकालना हो दिगें 1 से लेकर के 10 तक निकालना होगा विस्कॉंटिंग्ट फैकर कितना होगा वह भी एक्यूमिलेट करके यहां पर अग्रिगेट करके हम लोगों को निकालना होगा यह कैसे निकालेंगे तो कैल्कुलेटर में अपने को टाइप करना होगा 1 डिवाइट वाइट परसें है ना तो 1.05 यह करने के बाद M plus करने के बाद last वाले में MRC करेंगे दस्में वाले में M plus करने के बाद MRC जब करेंगे तो जो भी आएगा वो देखी कितना है एक तो तीन चार्ट गोगे शेर साथ एक नौट इस यह कितना आ गया हम लोगा 7.722 यह हम लोगा आ गया अंद 10 में एर में किनना आ था तो दसमें एर में आ था 1 डिवाइब आ 1.05 एक दो तीन चार पांट शे साथ आना दस 0.614 यह आगे 61.4 यह आगे 7 x 7.722 54.05 यहां था तो कुछ प्रावल हो नहीं आप दोको बीवी निकालने के लिए इसी तरह से 7% का निकालिए 7% का कैसे निकालेंगे तो 1 divided by 1.07 a quarter plus two three four five five seven point zero to four 0.508 इस तरह से NPV हम लोग आ जाएगा नेट परजेंट वैल्यू कितना आता है वो कीजिए आप लो 34.05 प्लस 61.4 यह आगे इन फ्लो माइनस और फ्लो तो यह आता हम लोगा 14.65 14.65 हम लोग आ गया क्या आ गया तो NPV आ गया जो लोग रेट का था उसके बाद आप लोग निकालेंगे तो निकालें आप लोग में 49.168 प्लस माइनस तो यह माइनस में आ रहा हम लोगा 0.83 तो 0.83 मालेंगे इस तरह से एक बाद प्लस मा आ गया नपय एक बार क्या आया एक माया तो यह चुछ फिर जो होता था तो यह इस आइसे करने से कितना आजाता है तो लोवर रेट हम्यों का 5% रेजियों किया हुआ था प्लस 14.65 14.65 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 0.83 7 माइनस 5 चले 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 शॉल पिजे एभी कितना आदा 6.89% 6.89% एभी हमलोका आगे तो यहां तो पुछ पालों ने आप लोगो 6.89% आ गया जो IRR में तड़ में तो इल्टो मैजरेटी में हम लोगो 6.89% आया प्लस में जो नॉर्मल में जो हम लोग चेक किये थे रिडिमेबल देशर के लिए रिडिमेबल डेट के लिए जो भी हम लोगा होता था तो यह वह लोगो आप अब वर्किंग नमर थी में क्या निकाला था तो प्रिफरेंसर को अब प्रिफरेंसर के लिए रख़ए वह हम लोगों चेक करते हैं सब्स में सेकेंड पॉइंट हम लोगों को देखा है प्रिफरेंसर के लिए सेकंड पॉइंट में रूपीज हंडेट पर से रेडिमेबल आट पार तो यहां बेडिमेबल वाल्यू कितना हो गया अंडेट आगया 5% कूपर रेठ है 2% क्या हैопलोटेशन कास्ट उसके बाद 10-year मैचुरीटी है उसके बाद ने रखा हुआ हम लोगों को प्राइस दे रखा हुआ है वन वन चिरू उसके बाद फेस वाली हों लोगों कितना रखा था हन्डेट रखा था है 100 दे रखा था हो तिन एंव्सेहSp ini संब् 토erson कॉस्ट कितना तुन ऐख़ 5 संधिक त्ट कि के माकेटाईब हिएoly के एकथ्य॥ सब्सक्राइब देराग धैक यया ग्ग माकेट सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह यह इंटेफन टेन ये विश्ट्री माईब कोस्ट कि प्ल्रतिव के लिए इस पहले कि निकालेंगे उसके बाद लोको एक इस्टिमीट हो जाएगा कि कितना हम लोग को एजियूम करना है डिस्कॉंटिक राइकर के लिए इसमें थुरह फास्ट करता हूं विकार इंट्रेश्ट जो निकाला था तो इस ताइम आप लोगों को समझाया था अच्छे से तो इसलिए इस टाइम अभी फास्ट चल रहा है तो बहुत तो चले के लि इविदेंट 5 ते रखाव है प्लस रेडेंट्टिन वाली कितना आ जाएगा तो यह 100 है माइनस एट वोसी तो निकालने के लिए हम लोग 110 प्राइज दे रखाव है जिसमेंसे हम लोग माइस करेंगे 2 परसंट ऑन बाद आ जरू माइनस तो परसंट यहा आता है 107.8 एट 107 107.8 एट इवार देन उसके बाद होल दिवार देन ब्लस 107 वां आतो यह एगा हम लोगा 4.06, कितना आ गया, 4.06 आ गया, अब ये भी निकल के आ गया, cost of reference 4.06, जो discounting factor जब हम लोग assume करेंगे, तो किस किस के बीच में हो सुरू करेंगे, ये हो सब्सक्राइब 3 के बीच में, कितना कितना, तो 3 के और 5 के बीच में, इसलिए हम लोग assume करेंगे, जो भी discount factor 3, and assume करेंगे, 5 assume करेंगे, तो आज आई ही, मनाते हैं सबसे पहले, year, year में 0 होगया, फिर 1 से लेकर के 10 year तक हम मिलेगा, 10th year में जाएकर के, जो भी redemption value होग वो मिलेगा, year 0 में, net proceed, net proceed कितना था, 107.8, कोई भी investor invest करना चाहिएगा, तो उसे इतना पैसा लगेगा, तो यह आगया हम लोग का, cash flow, फिर discounting factor, एक वारेजियूम करना है, 3%, एक वारेजियूम करना है, 5%, एक वारेजियूम करना है, 5%, यह आजाएगा present value, यह भी आजाएगा present value, और इसे 55 रुप्या करके मिलता रहेगा, और last year में कितना मिलेगा, तो यहाँ पे 10 मिलने वाला है, 3% से आप लोग discounting factor निका लिए, पहले year 1 के लिए, year 0 के लिए तो 1 ही होता है, तो यहाँ इस टाइब है, 107.8 हो जाएगा, यहाँ भी 1 होता है, यह 107.8, यह पे लिए, year 0 गे लिए तो आप लिए पूश्म को भी प्राव मिलने लिए, आप 1 से लेकर लिए 10 तक लिए, 3% मिल 1 वाइब भाए 1.03, प्रीपाइब लिए तो 3, प्रीशन पावल थे लिए तो लिए, कि लिए प्रीशन पावलिंए, कि लिए 3 निए, कि यह यह आप लोका आ गया होगा कैसे तो वन फिर भाइए 1.03 करके इक्वल टू फिर 10 तक करते जाना एंप्लस में डालते जाना फिर लास्ट यह कर जो भी होगा वह आ गया यह एंड उसके बाद MRC करने से लोगा क्या जाता था तो यह आ जाता होगा यह आ गया इस तरह से अब इसे मुल्टिप्लाइ करते हैं तो यह कितना आ जाएगा 74.4 एंड इस केस में आ जाएगा 5 x 8.530 भी आगे 42.65 42.65 तक आपको कुछ भी प्रावल्म में होगा अब इसे मिल्टिप्लाइ कीजिए 5% का निकाले आप लोग 5% का थुसायत हम लोग निकाले हैं यहां 0.614 होता है और 7.722 0.614 7.722 61.4 यह हम लोग आजाएगा नेट पॉसीट चली नेट पॉसीट बोलता है कि यह एन पीवी नेट पर्जेट फैर्ट चली चली निकाले जल्दी आया रहा है कर दो चली मां प्रूप चली नेट आजाएगा है यह यह 9.25 पॉजटिव मैं एंसाइड निकाले यह आ गया गया 7.7 है निकेटिम है 7.7 कितना गया निकेटिम आगया अब आया या के लिए फर्मुला डालते हैं लोवरेट प्लस अन्पेटिम अन्प्राइट है फिर हाइर रेट माइनस इस तरह से यह हम लों का अब लोरेट कितना एजिंग किया थे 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 थी फर्सट अब लोग एजिंग किया थे प्लस 9.25 divided by 9.25 और यह माइनस मेंस क्या हो जाएगा प्लस होता है कि यह माइनस है और यहां पर माइनस दे रखा है तो इसलिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 7.7 न आ गया इस दुनों का दिफ्रेंस 5-3 चले इसे सॉल पीचिए बार यहां रिख्रेंस 5-3 चले दे तो अभी एंड़र यहां गद्रेंस तो यह कितना आदा है यह आदा 4.08 है यह रहाल निकाले यह पर दो क्याल है तो यह आजरी आ भाल लोगोगे फिर उसके बात कॉस्ट अप्रीप निकाले मेद अ अब लोगे अगर है वह बेchlagenे रब हो milli aid cost of capital जिसमें एक market value weight से निकालेंगे एक निकालना है हम लोगको market value weight से और दूसरी निकालना है यहाँ पर book value weight से तो चलिए निकालते हैं सबसे पहले number one answer का first number पर calculation of weighted average cost of capital using book value weight book value weight के साबसे हमनों को निकालना है cost of capital जिसमें सबसे पहले सूर्सेस कि यह venture है preference share है एंद उसके बाद equity share cutter amount amount कितना कितना दे रखा हो यह हम लोग book से लिखेंगे book value weight जब दिरखावा है तो यह दिरखावा है तो यह दिरखाव यह है 5 यह दिरखाव यहां भी 5 यह दिरखाव कितना है यह हम लोग का 10 लग इस से total करने के वाद यह कितना जाएगा तो यह आ जाएगा हम लोग का यह दो पुश्वार ने आप लोगों को तहीं सा से पहले हम लोग को सोर्स लिखना है जब लोग कालेंगे वेड़ेट अब इस cost of capital तो उस तेम को सबसे पहले सोर्स निकालना है सोर्स निकाले के बाद एमां लगे जो भी इमांट हो तक वो और उसके बाद इंहें कि अब कैसे निकालेंगे तो जो टे वेंचर टोटल करेंगे तो तने इस तरह से कितना आजाएगा जो फिर से कितना आजाएगा जाएगा पिर फ्रूल सब्सक्राइब 40 मेरे इस तरह से मलत निकलके आगया वेकर निकल्क निकलके आगया और साइब वेकर रटी कितना होगा वेकर दो वन हम लोग तो कुछ अलग नीए सकते हैं पर जब देशियों में लेते हैं तो उससे करना होता है इसलिए यहां पर जो गट लेते हैं वह वेड का टूल लेते हैं कैसे लेते हैं तो यह इस तरह से तीनों बार तीनों बार करते हैं तो हम लोगा जो भी वेड आता है वहां पर टूटल कितना आता है तो टूटल वन आता है अब कॉस्ट आप क्याप्टर कितना कितना दे रखाओ तो सबसे पहले डेट का निकाले से देट का कितना दे रखाओ हम लोगों को यह था 6.89 तो इससे क्या लिख सकते है 0.0689 यह तो लिख सकते है 0.0689 अब सेकेंड में 0.0 यहां पर कितना दे रखा हुआ है जो हमनों कॉस्ट आप रखेंस नहीं काला है तो 0.4.08 परसेंट दे रखा हुआ है तो 4.08 परसेंट में लिखना चाहेंगे तो 0.04 0.08 लिख सकते हैं लिखिये 0.08 इस तरह से cost of equity तो cost of equity देखेंगे कितना निकाले थे हम लोग तो एक्टम first में निकाले थे cost of equity जूथ हम लोग का 10% cost of equity कितना परसेंट था 10% तो इसे यहां पर लिखेंगे हम लोग 10% अब weight को लोग A मानते हैं plus में cost of capital को B मानते हैं तो A into B कर देंगे तो उने को क्या जाएगा weighted average cost of capital तो 0.25 into 0.0689 इसे कितना लिखना चाहेंगे आप लोग 0.01723 M plus मेरक देंगे यह से फिल 0.25 into 0.0408 0.0102 M plus और यह आजाएगा 0.05 0.05 into 0.1 0.05 into 0.1 किसे तो जो हम लोगा WACC आया उसे अगर percentage में लिखना होगा तो यह कितना आ जाएगा तो यहां आ जाएगा 7.7 0.74 तो यह इस तरह से हम लोगा WACC आया काल्कुलेशन ऑफ वेटेट एवेज कॉस्ट ऑफ कैप्टर यूजिक मार्क वैल्यू वेट मार्क वैली वेट को यूज़ करने के बाद हम लोग क्या निकालने वाले है वेटेट इस कॉस्ट ऑफ कैटर यहां भी लिखिए सबसे कहले सोर्स्षर सोर्सस में सबसे क्या धिर यहां पर रिंदर तक फिर प्रिषे इन से続 के वाद रखर्वा था एक और किवीटिश्यु सबसे पहलें निक थे एंपकम्स कंश काह हम लोगा दीरिखा था मारकट राइस कितना रख़ा Cabinet वन जरो फाइव और नमर ओफ डिवेंचर नमर अप्रिवेंचर हम लोग जूनी का रहे थे यहां पॉस्ट में इंक तमने स्टार्टिंग में यह कितना आया था तो यह हम लोग आया था करने वाल है यह आ जाएगा हम लोग निकालेंगे वेट इसके बाद कॉस्ट अब तो हो जाएगा यह हो जाएगा यह और यह बी इस तरह से एंटु तो चलिए किजिए और आप लोग फूसे बनाएगे अब तो हो जाएगा और यह हो जाएगा 34,75,000 आ गया और 5,25,000 को इससे डिवाइड करेंगे तो 5.25 डिवाइड भाय है 34.75 तो यह उन्नों को कित्ता आ था 0.151 0.151 अब त्री देट में लिए तो यहां पर 0.151 आभिया इसी तरह से नेक्स्ट का करेंगे तो 5.5 अब लोग कीजिए कुछ दें 1.851 158 और इसका टुरल कितना होगा 1 होगा 24 डिवाइड भायवा अग्वार जैरो पॉइंड ले ले लीते हैं 1 तभी तो 1 होगा तो इस तरह से अम लोगा वेट आ गया वेट कैसे आ है आया तो जो अमोंट देरका हो है डिवाइड वाइड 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 टॉटल कैटल जो एमान दे रखवा दिवार बार टोटर क्याप्टर यह हम लोग डिवेंचर के लिए फिर प्रिफेंस एर के लिए लिए और उसके बाद इक्विदी शेर के लिए हम लोग किये अब कॉस्ट आप के ता किता दे रखवा था जो हमें लोग पहले लिखा है 0.0689 0.0689 उसके बाए 0.04 0PO8 था यहां na उसके बाद 0.10 कि यह हम लोग लोग सुट हे रखवा था था कॉस्ट आप आया कोस्ट कॉस्ट आप क्यापिनल बार भी इस कॉस्ट आप केकल कितना आता निकालते हैं 0.151 इंटु 0.0689 तो यह कितना आता है 0.101 04 M प्लस फिर 0.158 इंटु 0.0408 यह आगया 0.0064 फिर यह आजाएगा 0.691 इंटु 0.1 0.0691 0.08595 इस तरह से हम लोग कितना आ जाएगा 0.0 इसे अगर हम लोग परसेंटेज में कनवर्ड करेंगे इसे तो 0.0859 को अगर हम लोग परसेंटेज में कनवर्ड करते हैं तो यह हम लोग कितना आ जाएगा तो यह आजाएगा 8.59 परसेंट यह आजाएगा 8.59 परसेंट जो हम लोग आ जाएगा वेट इस परसेंटेज में और इसी के साथ यह सम्स कंप्लीट हुआ अब नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं नेक्स्ट इलस्टेशन तब तक के लिए अपना निया रखिए बा निकाला होगा क Gabrie setzt में देखने निकाला होगा इतना बड़ा कोशन नहीं आजराक्ता में पट यह इस तरह की संजाने का चांस जायदा होता इसलिए आप लोग इसे बार बार प्रैक्टिस करके जाओ कि जो टाइम फ्रेम दे रखा होता है एक्जाम के लिए उतना टाइम में आप लोगो ये जो भी समस है वो बन जाए तो इसलिए बार बार प्रैक्टिस करना है, एक वर खुद से बना के देखिए, अभी मेरे बास, मेरे साथ जो कर लिए हो गया, उसके बाद आप लोग को बार बार खुद से प्रैक्टिस करना होता है, इस समस को, ओके, चलिए, बाई